Hello friends, मैं हूं bholi और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल cook with bholi में। तो आज मैं आप सभी के लिए एक ऐसे juice की recipe लेकर आई हूं जिसके फ़ायदे इतने सारे हैं कि आप गिनते गिनते थक जाएंगे, लेकिन इसके जो फ़ायदे हैं वो ख़त्म नहीं होने वाली है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो chukandar लिया है और दो इंच अदरक का टुकड़ा लिया है। सबसे पहले मैंने इसे अच्छे से धो लिया है। इसके ऊपर बहुत सारी मिट्टी होती है तो इसे अच्छे से धो लीजिए आप, ताकि इसकी जो मिट्टी है वो निकल जाए। अब इसे हम छील लेंगे। तो दोनों chukandar को मैंने छील लिया है और इसे हम बड़े-बड़े टुकड़ों में काट करके मिक्सी के जार में डाल देंगे। तो ये जो juice हम बनाने जा रहे हैं वो हाई ब्लड प्रेशर को कम करता है, साथ ही हमारी जो धमनियाँ होती हैं, जो नसें होती हैं, उन्हें एकदम क्लीन करता है और ब्लड को अच्छे से फ्लो करने में मदद करता है। वो दिमाग तक खून को पहुंचाता है, जिससे खून जम नहीं पाता है और आदमी स्ट्रोक से बच जाता है। ये एसिड के लेवल को घोल देता है, जिससे अपच और पेट फूलने की समस्या से भी हमें राहत मिलती है। chukandar, नींबू और अदरक का juice रोज़ाना पीने से आपके चेहरे पर निखार तो आता ही है, साथ ही आपके बालों के लिए और पेट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है ये। इसके रस में antioxidant, calcium, mineral, magnesium, iron, sodium, potassium, बहुत सारे बहुत सारे विटामिन की भरपूर मात्रा होती है इसके अंदर। तो अगर आप इसे इसे रोज़ पियेंगे तो आपके चेहरे में तो ग्लो आएगी ही आएगी, साथ ही आपकी जो लीवर है वो इतनी स्वस्थ हो जाएगी। साथ अगर आपका पेट साफ़ नहीं होता है, आपको कब्ज की समस्या है या पेट साफ़ नहीं होता है या मुंह में छाले हैं या कोई भी आपको समस्या हो तो उससे आपको बहुत राहत मिल सकती है। तो इसे आप हफ्ते में लगभग तीन दिन, एक एक दिन गैप कर करके आप इसे पी सकते हैं। इतना सारा फ़ायदा होगा कि आप खुद ही महसूस करेंगे इसे पीने के बाद में। कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को भी ये कम करता है। तो देख रहे हैं ना आप इसके कितने सारे फ़ायदे हैं और ये बहुत ही सस्ती सी चीज़ है, उसके इतने सारे फ़ायदे हैं। इसमें खून तो खून भी बढ़ेगा आपका, इतने सारे फ़ायदे हैं कि आप सही में, मैंने बोला ना कि आप गिनते गिनते थक जाएंगे। तो बहुत सारे फ़ायदे हैं इसके। अगर आपको इसके और फ़ायदे जानने हैं तो आप गूगल करके देख लीजिए, आप खुद ही हैरान रह जाएंगे इसके जो फ़ायदे हैं उसे देख करके। तो इसमें थोड़ा सा मैंने पानी डाल लिया है और इसका अच्छा सा पेस्ट बना लिया है। अब एक छन्नी लेंगे और इसमें इसे डाल करके छान लेंगे हम। तो इसे अच्छे से मैंने छान लिया है। अब इसमें दो गिलास पानी मैंने और ऐड कर दिया है। और ये जो फाइबर इसमें का बचा है ना, आप इसे आटे में गूँथ करके इसके रोटी या पराठे बना सकते हैं या इसे सुखा करके आप food कलर के जैसे यूज़ कर सकते हैं, और नहीं तो आप इसे गाय को खिला भी सकते हैं, लेकिन फेंकना नहीं। इसमें भी बहुत सारे फाइबर हैं और बहुत सारी जो मिनरल्स है इसमें भी है। तो इसे अच्छे से मैंने छान लिया है। अब एक नींबू का रस निचोड़ देंगे हम इसी में।
और यहाँ पर एक चम्मच से थोड़ा सा कम या स्वाद अनुसार मैंने काला नमक डाला है। और ये लीजिए रेडी है हमारी बहुत ही फ़ायदेमंद चुकंदर अदरक की जूस। और जैसे ही आप इसे खाली पेट में पीते हैं आपको फ़र्क खुद ही महसूस हो जाएगा। तो अगर आपका पेट साफ़ नहीं हो रहा है तो आप इसे पी करके देखिए और इसके फ़ायदे देख करके आपको खुद ही हैरानी होगी, तुरंत ही आपका पेट इतने अच्छे से क्लीन हो जाएगा कि आप सोच भी नहीं सकते हैं। और कंटिन्यू तो नहीं पीना है इसे, लेकिन एक एक दिन गैप करके आप इसे ज़रूर पी कर के देखिए। तो I hope आपको आज की recipe अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।